हरिओम। हम सबको चाहिए विद्या, विवेक, समृद्धि और शांति। और इसके लिए हम सारे लोग व्यापार करते हैं, प्रबल पुरुषार्थ करते हैं, लेकिन ज्ञान की प्राप्ति बिना श्रद्धा के नहीं हो पाती। योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण ने श्रीमद् भगवद गीता में स्पष्ट उल्लेख किया इस बात का कि श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रिय ज्ञानम लब्ध्वा परा शांति अचिरेण अधिगच्छति। परम शांति की प्राप्ति अगर हमको करनी है, और वो भी अचिरेण है यानी झट से, तो उसके लिए श्रद्धा की ज़रूरत है। श्रद्धा से हमको ज्ञान मिलता है और उसके साथ साथ अगर हमारे पास संयम हो, क्योंकि संयम के बिना भी सारे काम अधूरे रह जाते हैं, प्रयास अधूरे रह जाते हैं और अधूरे प्रयास कभी पूर्ण परिणाम नहीं देते। श्रद्धा से ही जुड़े हुआ हमारा पर्व है श्राद्ध पक्ष। इसमें अपने पूर्वजों के प्रति श्रद्धा, अपनी आस्था के प्रति श्रद्धा, अपनी धार्मिक मर्यादाओं के प्रति श्रद्धा, जीवन मूल्यों के प्रति श्रद्धा, जिससे कि हम अपने स्वरूप को अच्छी तरह से जाने रहें, समझे रहें और उसको अपनी अगली पीढ़ी को भी हस्तांतरित करें। कृतज्ञता का भाव हमारे अंदर उत्पन्न बना रहे, जिससे कि हम कुछ ना कुछ श्रेष्ठ प्राप्त करते चले जाएं, जिससे कि हमारे जीवन में उत्कृष्टता आए। हम इन बातों को जानते हैं, हृदय से मानते भी हैं और इसीलिए पंद्रह दिन तक यह श्राद्ध पर्व हम मनाते हैं। इसके बहुत सारे रूप हैं, मैं उस विस्तार में इस समय नहीं जाऊंगा, क्योंकि जो इसकी बुनियादी चीज़ है मैं वहाँ आज चर्चा करना चाहता हूँ। और सच्ची बात तो यह है कि समय आ गया है कि स्वरूप का भान कराने के लिए भिक्षाटन किया जाए। अपने लिए अगर हम कुछ मांगते हैं तो उसमें कुछ लज्जा आती है, लेकिन अगर अपने आने वाली पीढ़ियों के लिए, अपने जिज्ञासु साधकों के लिए, अपने समाज के लिए, अपने प्रेमियों के लिए अगर हम कुछ मांगते हैं तो इसमें कोई लाज की बात नहीं है।
इच्छा बहुत सबकी होती है कि हम सब अच्छा अच्छा करें, उन्नति करें, लेकिन अधूरी रह जाती हैं, क्योंकि इच्छा सिर्फ इच्छा है। मन में चाह उपजी और ज़रा सा ध्यान बटा, वो चाह मिट गई। कोशिश भी करते हैं तो उम्र बीत जाती है, लेकिन संकल्प करते हैं तो वो पूरे होते ही होते हैं। श्राद्ध का अगर सच्चा मकसद हम प्राप्त करना चाहते हैं तो इन पंद्रह दिनों में हम अपने आप को उसके लिए संस्कारित कर सकते हैं। और संस्कारित में भी मैंने कहा कि यह अवसर है जिसमें हम चिंतन करें अपनी उन मर्यादाओं पर जिनका हम पालन करते हैं। तरह तरह के जीवों के लिए बलि निकालते हैं, गाय के लिए बलि है, कौवे के लिए बलि है, कुत्ते के लिए बलि है, पक्षियों के लिए बलि है, बहुत सारे। और विद्वानों के लिए सबसे बड़ी चीज़ है, उनके लिए हम बलि निकालते हैं, उनका सत्कार करते हैं। लेकिन उतने तक भी मैंने कहा कि हमारे अंदर ये अवसर तो मिल रहा है, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता। तो हम चिंतन करें, मनन करें, और जब जान गए कि इसके बिना कल्याण नहीं है तो क्यों समय गंवा रहे हैं, संकल्प कर लें। और संकल्प करेंगे तो उससे जो कुछ भी प्राप्तव्य है वो हमको प्राप्त हो जाएगा। आज इस चर्चा के माध्यम से आपके लिए, क्योंकि आपके हित में ही मेरा हित है, तभी तो हम कहते हैं कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, हम सबका कल्याण होगा तो उसमें मैं भी शामिल हूँ। तो इस कल्याण के लिए हम इन संकल्पों को अवश्य करें। हमें चाहिए कि हम जीवन के पल पल का उपयोग करें। उसके लिए पहला संकल्प ब्रह्म मुहूर्त में जागरण, जिससे हमारा स्वास्थ्य अच्छा होगा, जिससे हमारी सोच अच्छी होगी, हमारा जो दवाइयों का बजट है वो ख़त्म हो जाएगा, हमें निर्मल पवित्र वातावरण में रहने का मौका मिलेगा, हमें ध्यान, प्राणायाम, व्यायाम सब करने का अवसर मिलेगा। तो पहली भिक्षा हम आपसे मांगते हैं कि आप सपरिवार ब्रह्म मुहूर्त में जगने की शुरुआत करें, क्योंकि हमारी परंपरा यही रही है। लेम एक्सक्यूजेज हमेशा रहती हैं कि देर हो जाती है सोने में या रात को पढ़ने में देर हो जाती है, कई बार बहुत से और भी कारण बन जाते हैं। लेकिन हम जब उन छोटे कारणों की वजह से अपना जो कुछ करने लायक है, कर्तव्य है, उसका परित्याग कर देते हैं, तो कर्तव्य के लिए छोटे कारणों की उपेक्षा क्यों नहीं कर सकते? और बल्कि सच्ची बात यह है कि अगर हम ब्रह्म मुहूर्त में जगेंगे तो ब्रह्म मुहूर्त में न जगने से जिन लाभों को आप सोचते हैं वो सारे लाभ कई गुना होकर के आपको स्वतः मिलने शुरू हो जाएंगे। ब्रह्म मुहूर्त में जगें तो फिर साथ में चीज़ है वही श्रद्धा की, जिसमें हम माता पिता, गुरु परंपरा और परमेश्वर अपनी आस्था के अनुसार इनके कुछ भी नाम हमने रखे हों, उन नामों को ले लें, लेकिन इनके प्रति हम श्रद्धा ज्ञापन करें। अपने दिन की शुरुआत माता पिता, गुरु और परमेश्वर के श्री चरणों से ही होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे हम थैंकफुलनेस सीखेंगे, कृतज्ञता का भाव आएगा, श्रद्धा का भाव आएगा और हमारे अंदर सुपात्रता पनपनी शुरू हो जाएगी। तीसरी भिक्षा मैं आपसे मांगता हूं कि हम जब सुबह उठ गए हैं, प्रकृति अनुकूल है, तो फिर क्यों ना हम जो परमात्मा ने हमें दिया है, ये शरीर दिया है, ये इंद्रियां दी हैं, ये सिस्टम्स दिए हैं, इनको बहुत मजबूत बनाने के लिए और अधिक अच्छे से हम अपने कर्म धर्म का निर्वहन कर सकें, दायित्वों को निभा सकें, उसके लिए हम व्यायाम अवश्य करें। कोई भी व्यायाम, योगाभ्यास सर्वोपरि है। इसके अलावा जिम्नेजियम जाएं, अखाड़े में जाएं, खेल के मैदान में जाएं, गार्डन में दौड़ लगाएं, फावड़ा चलाएं, यानी ऐसा व्यायाम और इतना व्यायाम कि आपको पसीना आ जाए। तो तीसरा हमारा जो संकल्प है भिक्षा का, मुझे भिक्षा देने का, वो संकल्प आपको करना है कि हम प्रतिदिन साधना शारीरिक स्तर पर अवश्य करेंगे, यानी व्यायाम रोज़ करेंगे। फिर जब व्यायाम करते हैं तो इतने से संकल्प से सिद्धि नहीं होने वाली है, क्योंकि हम करते तो व्यायाम है और उसके बाद हमारा खान पान अच्छा नहीं है, तो फिर हम क्या परिणाम पाएंगे? बीज तो बो दिया, लेकिन उसके पास हमने न ठीक से खाद लगाई, ना ही उसके खरपतवार की चिंता करी, ना ही उसको पानी देते, तो वो कैसे अंकुरित हो जाएगा, कैसे वो फलीभूत हो जाएगा? तो इसलिए फिर ज़रूरी है कि हम खान पान अपना सात्विक करें, यानी जिससे कि हम निरोग भी रहें, ऊर्जावान भी रहें और किसी को पीड़ा दिए बिना, किसी की हिंसा किए बिना, किसी भी जीव की हिंसा किए बिना, किसी को आहत, किसी की भावनाओं को आहत किए बिना हम अपना भोजन प्राप्त करें, जिससे कि भय, क्रोध, सिकुड़ना, संकुचन, ये हमारे भोजन में सम्मिलित ना हो। जिन जीवों को आप मार करके कोई बहुत से लोग भोजन करते हैं तो उससे उनके अंदर जो स्क्वीजिंग होती है, जो सहमना होता है, जो भय होता है और जो हिंसा होती है, तो उसी तरह का गुण उनके व्यक्तित्व में, उनके शरीर में हो जाता है जिसको हम लोग खाते हैं। तो उस पर मैं चर्चा नहीं करना चाहता हूँ। मैं चर्चा करना चाहता हूँ जो हमें करना है, वो ही हमारे काम आएगा। अनर्गल चर्चा से कोई लाभ भी नहीं है। तो सात्विक जीवन, जो रूहानी ज़िंदगी जीने वाले लोग हैं, चाहे वो किसी भी आस्था में हो, क्रिश्चियनिटी में हो, इस्लाम में हो, हिंदुज़्म में हो, बुद्धिज़्म में हो, और बहुत से पंथ हमारे जो हिंदू चिंतन के भी हैं, चाहे वो खालसा पंथ है, चाहे वो जैन दर्शन है, हर एक में सात्विक आहार जो है वो हमारे सात्विक जीवन का आधार है। तो इसलिए अगला संकल्प ये हुआ कि हम सात्विक आहार लें, और सात्विक आहार में ये भी है कि हम किसी भी तरह के नशे से अपने आप को बचाएं। और पांचवी जो चीज़ है वो है स्वाध्याय, कि हम ये जो मनन का अवसर हम इस पर्व में ले रहे हैं, ये अवसर हम प्रतिदिन प्राप्त करें। स्वाध्याय का मतलब ये कि जो हमारे पूर्वजों ने अच्छे अच्छे ग्रंथ लिख दिए हैं जिसमें ईश्वरीय ज्ञान है, वो सब प्रमाणिक ग्रंथ स्वाध्याय के अधिकारी हैं, यानी उनको स्वाध्याय किया जाना चाहिए। यही उनका सम्मान है। उनकी धूप देना, आरती उतारना, उनके ऊपर चंवर ढुलाना, ये उनका सम्मान नहीं है। उनका सम्मान ये है कि हम उनका स्वाध्याय करें, उनको पढ़ें, उन पर मनन करें और उनको फिर आत्मसात करें। तो थोड़ा पढ़ा भी बहुत काम कर जाएगा। और स्वाध्याय का दूसरा रूप है कि रात्रि को सोने से पहले हम जरा सी देर के लिए बैठ करके अपना भी अध्ययन करें कि जो मेरे ये पांच संकल्प हैं, जो भिक्षा के रूप में पांच संकल्प लेकर के आपने मुझको दिए हैं या मेरे सामने आप कर रहे हैं, उन संकल्पों को पूरा करने में कहीं कोई चूक तो नहीं हो गई। और अगर चूक हो गई तो फिर हम उसको रिपेयर करें और उसको आगे से उसको ठीक करें। और सबसे बड़ी चीज़ है कि सिंहावलोकन करने का हमको अवसर मिलेगा, जिससे स्वाभाविक रूप में अगर हमसे आज कुछ गलती हुई है और उसका परिणाम भी हमें कुछ नकारात्मक मिला है और उस पर हम ज़रा सा मनन करते हैं, तो अगले दिन सहज में ही आप देखेंगे कि क्वालिटी वाइज चेंज, एक गुणात्मक परिवर्तन हमारे प्रयास में आ जाएगा। और वो गुणात्मक परिवर्तन हमारा जो श्रद्धा का ये पर्व है, इस श्रद्धा के पर्व को सार्थक कर देगा। और कृष्ण जी ने जो गीता में कहा कि श्रद्धामान लभते ज्ञानम, इसको हम सही मायने में प्राप्त करेंगे, इसके लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। तो आप मुझे आज मैं भिक्षुक के रूप में आपके सामने बैठा हूँ और आपके हित में अपने इस मानवता के हित में अपने इस ज्ञान की परंपरा, तप की परंपरा और महान ऋषियों की, तपस्वियों की परंपरा के हित में उनके ही प्रतिनिधि हैं आप, उनके ही ध्वजवाहक हैं आप, उनके ही वर्तमान रूप हैं आप। लेकिन सिर्फ अंतर इतना है कि पता नहीं क्यों इसलिए भुलाए बैठे हैं कि फिर कल देखेंगे इस बात को, कल कभी आता नहीं है, जीवन बीत जाता है। तो और वो ये संकल्प वो हैं जो हमें दुनियावी ज़िंदगी में भी हमें कामयाब करेंगे और इसके बाद जो हमारा आध्यात्मिक जीवन है, रूहानी ज़िंदगी है, जिसको हम कहते हैं हमें परमात्मा का साक्षात्कार करना है, तो उस ज़िंदगी में भी हमारे काम आएंगे। तो मैं आपसे फिर से ये संकल्प करने का भिक्षा मांग रहा हूँ कि भिक्षा आप मुझको दीजिएगा कि आप ये संकल्प करें कि हम ब्रह्म मुहूर्त में जगेंगे, माता पिता गुरु और ईश्वर के प्रति श्रद्धा नमन के साथ अपने दिन की शुरुआत करेंगे और प्रतिदिन किसी भी रूप में योगाभ्यास, व्यायाम आदि का अभ्यास करेंगे, सात्विक आहार लेंगे और उससे भी आगे ये कि हम सात्विक आहार के साथ साथ जो हमारे तामसिक वृत्तियाँ पैदा हो गई हैं, यानी किसी भी प्रकार का नशा है, उसका परित्याग करेंगे। और पांचवा व्रत ये कि हम स्वाध्याय अवश्य करेंगे। मैं प्रार्थना करता हूँ कि निश्चित रूप से आपको इसका लाभ मिलेगा। और अगर आप ये संकल्प करने के लिए मन बना बैठे हैं, क्योंकि मैंने कहा ना कि ये अवसर बार-बार नहीं आते, अगर मन बना बैठे हैं तो फिर आप भी संक्रामक साधक बन जाएं। जब एक बीमारी का वायरस पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले सकता है, तो ये अच्छाई का वायरस फैलाने में आप क्यों नहीं सहयोगी होते? आइए अपना रूपांतरण करें, परिवार का रूपांतरण करें, समाज का रूपांतरण करें और ये रूपांतरण हमको दिव्यत्व तक पहुंचाए। बहुत बहुत शुभकामनाएं।